नमस्ते दोस्तो मैं हूँ विशाल और मैं स्वागत करता हूँ आपका M&M के नए वीडियो में दोस्तो आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेर करने वाला हूँ कुछ ऐसी चीजे जो आपकी परसनालिटी को इंप्रूव कर सकती है दोस्तो अगर आपने इन सभी चीजों को जो आज मैं आपके साथ शेर करने वाला हूँ अगर आपने इन सभी चीजों को अपने लाइफ में लाइफ में इंप्लिमेंट करना शुरू कर दिया इन चीजों के शुरुआत कर दी आप देखोगे आप देखोगे कि आपकी personality किस तरह से धीरे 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 और ज़्यादा improve होती जा रही है जी यहां दोस्तों तो आज की वीडियो में मैं इहीं कुछ चीजों के बार में बात करने माला हूँ तो यह कौन सी चीज़े हैं जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखिए जादा लोगों के साथ बाते करनी हैं जियां दोस्तों जितने जादा लोगों के साथ आप बाते करोगे हस्ते हस्ते बाते करोगे उन्हें खुश करोगे उनका दिन बनाओगे उतनी ही जादा अच्छी आपकी personality होगी उतनी ही outgoing आपकी personality होगी अब बात आती है क्या extrovert होना ज़रूरी है तो सुनो, यह ज़रूरी नहीं है extrovert होना ज़रूरी नहीं है you can be introvert लेकिन फिर भी अगर आपको लाईफ में successful होना है बहुत सरे ऐसे successful लोग है जो introvert है लेकिन फिर भी अगर आपको successful होना है तो उसके लिए आपको इंट्रोवर्ट का जाल तोड़ना होगा यानि आपको सोशल होना होगा आपको जादा लोग के साथ बाते करनी होंगी करनी पड़ सकती है मैं भी इंट्रोवर्ट हूं लेकिन फिर भी I try to be more social आपको try करना है कि आप जादा से जादा लोग के साथ बाते करोगे और अच्छी बाते करोगे politics के topics पे जगडे नहीं करोगे you can talk on finance, fitness and etc. आप बहुत सारे चीदों के ऊपर बात कर सकते हो और ये make sure कर सकते हो कि सामने वाले को आपकी personality बहुत अच्छी लगे and this will make you more attractive and improve your personality okay so moving on to the second tip ये बहुत जादा रलेटबल टिप है इस टिप से okay ट्राइं तो बहुत सोचल अगर आप चाहते हो कि जादा से जादा आप सोचल हो okay अगर आप ये चाहते हो कि जादा से जादा लोग आप से बाते करे उसके लिए आपको जो दूसरी चीज़ करनी होगी that is read more books listen to audiobooks or watch more informative videos जी ये दोस्तों जितना जादा knowledge आपको होगा आप उतने ही जादा topics के लिए उपर बात कर सकते हो लोगों के साथ जी ये दोस्तों लोगों को क्या पसंद है लोगों को deep talks पसंद है जो talks बहुत ही deep होंगे आप शाद उनके personality के और अंदर जाग सकते हो इन talks के दुआरा लेकिन उसके लिए आपको कुछ चीज़े पता होनी चाहिए आपको sports के बारा में बता होना चाहिए अगर आप चाहते हो कि आप एक पर से दोस्ती करना चाहते हो और समझो उसका मन पसंदिदार टॉपिक है समझो finance तो शाद आपको finance के ऊपर भी तोड़ा बहुत पढ़ना चाहिए तो अगर आपको आपके पस्नालिटी को और साथ इंब्रूव करना है तो उसके लिए आपको ये चीज़ समझनी होगी कि जब आप लोगों के साथ social होंगे जब भी आप लोगों के साथ बाते करेंगे आपको बस knowledgeable होना नहीं है आप कहोगे कि मैं knowledgeable हूँ और politics के ऊपर बात करते हुए आप लोगों को गाली दोगे तो this will make your personality more worse जिया दूस्तों यह आपके personality को और भी दादा बत्तर बना देगा और आपको personality को बहतर बनाना है तो उसके लिए आपको क्या करना है उसके लिए आपको एक बात समझनी है कि हर एक situation के ऊपर जब भी आप बाते करोगे आपको इस चीज पर ध्यान देना है जी आँ दूस्तों be optimistic in every conversation most of the conversation जो आपके होंगे वो positive होने चाहिए वो optimistic होने चाहिए अगर आप किसी problematic situation में भी हो फिर भी you need to think optimistic you need to talk optimistic उससे होगा कि हम उससे जो सामने वाले लोग है जो आपके साथ हैं कि आपके साथ वाले लोग वो आपसे energy लेंगे वो आपसे वो positive energy चीन लेंगे और आप यही चाहते हो कि सामने वाले लोगों को आपसे energy मिले okay so try give all the energy all the positive vibes to all the people around you यह आपके personality को और भी जाता बहतर बना देगी ना कि वो जब यह कहोगे कि यह परसन ऐसा है यह परसन बहता है यह परसन बहता है यह आपके personality को बतर बना देगा so be optimistic be positive in every problematic situation and every conversation that will improve your personality so those two moving on to the tip number four and that is ambition yeah those two ambition you have to be ambitious in order to be more likely you need to be more ambitious to develop your career to be successful when you are ambitious okay I'm not talking too much of ambition I'm talking ambitious okay when you are ambitious people are gonna like you so people will see you in the rage that I have to do something in life the rage that will be more attractive that will be more attractive so if you are ambitious then don't think that I should not be ambitious so that I will improve your personality okay okay do not think that you have to do something because your ambition is okay your ambition is that's the part of your personality and that's making you more likeable so be more ambitious work on your career to be more successful okay and that's gonna drive people crazy behind you so you have to remember this thing always if you are ambitious you are more likeable so guys moving on to the last tip of this video and you have to focus on this thing okay and that is fitness you have to focus on this thing because when you are more fit okay your body looks so good your personality will be better okay you have to be fit and your body will be better okay you have to be fit from inside you have to be fit from inside you not just to impress others but for your health okay this is the first thing is your health this is your health improve your body will be better when you work out when you do cardio your cardiovascular health your muscles will grow more okay and this is gonna make you more healthy more fit and this will get another benefit that is it will enhance your personality yeah friends the workout you do on a regular basis will enhance your personality okay this will make your personality more better okay and if you want to make your personality more likeable more attractive more better then you have to add this thing in your routine that is workout yeah friends the workout in your routine add it to your routine add it to your routine add it to your routine and I don't say that your workout 2-3 hours are increased I just say that your workout what you need to do okay फिर आप आदा गंटा गरो एक गंटा गरो okay that's fine okay a 45 minutes workout it's enough अगर आप चाहते हो एक healthy body, एक fit body और एक muscular lean body which is more attractive अगर आप बैसा चाहते हो so a 45 minutes workout it's enough so start doing it from right now जी आप उसको अभी शुरुवात करो workout करने के लिए okay और हर वो टेप जो मैंने आज बताई है आपको हर वो टेप फॉलो करो और देखो देखो किस तरह से आपकी जो personality है वह यहां से यहां चली जाएगी तो दोस्तों यह था आज का वीडियो अगर आपको यह वीडियो पसंद आ गया होगा तो इस वीडियो को लाइक करना और आपके हर दोस्तों के साथ शेर करना ताकि आपके साथ उनकी भी पसनालेटी और वी तता एनहेंस हो जाए और एक बार सब्सक्राइब टूआ चैनल मिलता हो आपको ऐसी एक इंट्रस्टि वीडियो में तब तक के लिए टेक केर